कि Shaheen bagh एक एहसास है और वो एहसास ही था कि जिस एहसास को ये रौंदने आए थे बुलडोजर लेकर के और तोड़ने आए तो तोड़ के गए क्यों नहीं? तोड़ते?
चला ना बुलडोजर।
आप चला ना बुलडोजर, डिवाइडर पे चला ना बुलडोजर, वो जो चार बल्लियां आपने गिराई हैं उस पे चला ना बुलडोजर, यही तो आप लेकर आए थे इतना बड़ा बुलडोजर। क्यों ना निकले हम? आप जुल्म करेंगे और हम घर से भी नहीं निकलेंगे। हम कहाँ विरोध कर रहे थे?
इसका बुलडोजर की कार्रवाई का या फिर बुलडोजर Shaheen bagh की घुसपैठी को बचाने
कार्यवाही कार्यवाही किसकी कार्यवाही किसकी होगी, किस पर होगी? क्या उस गरीब के ऊपर कार्यवाही करेंगे? ये नफरती बुलडोजर आदेश गुप्ता के आदेश पर आया या मुकेश सूर्यान के आदेश पर आया था? ये आदेश गुप्ता आदेश गुप्ता किस कानून के तहत हो रहा है बताइए?
कानून कानून के तहत एमसीडी का जो अपना एक्ट है उसके तहत हो रहा है 320, 21, 22
कहाँ हुआ? एमसीडी एक्ट, एमसीडी एक्ट क्या है बताइए? क्या क्या, क्या प्रक्रिया क्या है? पैर जख्मी था लेकिन मेरे इरादे जख्मी नहीं थे।
Shaheen bagh को टारगेट किया जा रहा है, तो आखिर टारगेट क्यों किया?
टारगेट नहीं, प्रोपेगेंडा कहिए, प्रोपेगेंडा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं दी कंटाप, मैं हूं प्रफुल्ल और हमारे साथ मौजूद हैं AdvAarfakhannam, जो सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हैं, वकील हैं और SOCIAL MEDIA पे इनकी तस्वीर जमकर वायरल भी हो रही है। ये वायरल इसलिए हो रही है क्योंकि Shaheen bagh में 9 तारीख को बुलडोजर की दस्तक होता है, बुलडोजर को लाया जाता है और मकानों पे तोड़ने या मकानों पे बुलडोज करने की कोशिश की जाती है। उस समय ये आके बुलडोजर के सामने बैठ जाती है। इनके पैर में फ्रैक्चर है, एक बार बोलूँगा कि थोड़ा सा वो फ्रैक्चर दिखा दें, लेकिन इतनी साहस के लिए लोग इनको SOCIAL MEDIA पे बधाई दे रहे हैं क्योंकि Shaheen bagh की महिलाएं हैं और कई बार आपने देखा होगा कि Shaheen bagh की महिलाओं के लिए शेरनी, कई लोग गाली भी देते हैं SOCIAL MEDIA पे क्योंकि Shaheen bagh नाम आते कितने लोगों के चेहरे पे मुस्कान आ जाती है और कई स्टूडियो के चैनलों में आप देखेंगे कि चार चांदनी लग जाती है, बहस शुरू हो जाती है। तो खैर हम उस बहस पे नहीं जाएंगे, लेकिन बात करेंगे। ये पहला सवाल एक पारंपरिक सवाल होता है कि SOCIAL MEDIA पे कोई वायरल होने लगता है, उसकी फ़ोटो शेयर की जाती है, तो ये सवाल पूछा जाता है कि कैसा लग रहा है, वो मातम हो या जश्न हो, ये सवाल ये होता ही अक्सर। तो आपको क्या लग रहा है कि SOCIAL MEDIA पे जो आपके फ़ोटो को शेयर किया जा रहा है, तो आप उस फोटो को देखकर पहला आपका क्या रिएक्शन होगा?
देखिए, मैं, मेरे पास अल्फाज नहीं है बोलने के लिए, और सिर्फ जब मैंने वो पहला फ़ोटो देखा जिस तरीके से लोग इतना प्या-, इतना प्यार दे रहे थे और जिस तरीके से लोग सराह रहे थे, तो जब मैंने वो देखा और लोगों ने मुझे बताया कि ये तो देखो कितना वा-, जो आपका फ़ोटो है वो इस तरीके से वायरल हुआ है, तो उस टाइम पे पहला फ़ोटो देख करके मेरी आंखों में आंसू थे।
कि भाई SOCIAL MEDIA पर हम वायरल हो रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है। और मैं वहीं फिर कहूँगा कि जश्न हो या मातम हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन लोग भुनाते हैं उसको बहुत अच्छे से।
मैं <laughs> मैं वाकई मैं मैं बोल नहीं पा रही हूँ। और मैं जब मैंने वो पहला फ़ोटो देखा और लोग बता रहे थे कि ये इस तरीके से वायरल हुआ है, आप सोच नहीं सकते किस किस ने आपको दुआओं से अपनी नहीं नवाजा है और लोग आपको दुआओं से नवाज रहे हैं और आपको शेरनी कह करके बुला रहे हैं। मैं नहीं जानती कि मैं इस लायक हूँ या नहीं हूँ। हिंदुस्तान की आवाम मुझे जिस तरीके से सराह रही है, मैं आप सभी तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करूँगी, तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने मुझे सर माथों पर बिठाया है और जिस तरीके से आपने मुझे प्यार दिया है, मैं कोशिश करूँगी कि वो प्यार, जो ताकत आपने मुझे दी है, उस ताकत से सांप्रदायिक ताकतों से मैं लड़ती रहूं और ये ताकत मेरे लिए ग़िज़ा का काम करेगी इंशाअल्लाह। और हम लोग लड़ेंगे, हर उस जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ेंगे। कल जिस तरीके से Shaheen bagh में बुलडोज़र आया, तो देखिए ये लोगों की ताकत और प्यार ही था कि जिससे मैं वहाँ पर खड़ी हो पाई। पैर ज़ख्मी था लेकिन मेरे इरादे ज़ख्मी नहीं थे।
पैर जख्मी था, इरादे जख्मी नहीं थे। ये साहस कहाँ से आया? ये कहीं मतलब बुलडोजर के नाम पे या Shaheen bagh में जैसे होता है कि महिलाएं शेरनी है, और दूसरा ये भी सवाल उठ रहा है कि ये सब लोग अगर बुलडोजर के सामने जाके लेटे या बुलडोजर की कार्रवाई को रोकने की जो कोशिश की है, अतिक्रमण या Shaheen bagh को बचाने की नहीं बल्कि बांग्लादेशी और रोहिंग्या के बचाने के लिए, घुसपैठियों को बचाने की कोशिश की गई थी।
देखिए, Shaheen bagh 103 दिन तक सड़क पे रहा। Shaheen bagh में अगर कोई ये कहे कि Shaheen bagh में जो भी लोग निकल कर आ रहे हैं, बुलडोज़र के सामने लेट रहे हैं या हाय तौबा मचा रहे हैं, देखिए Shaheen bagh एक एहसास है और वो एहसास ही था कि जिस एहसास को ये रौंदने आए थे बुलडोज़र लेकर के, जिस जो भी यहाँ पर Shaheen bagh में जो रहता है, मैं सबको, Shaheen bagh के तमाम लोगों को, बहुत बेदार लोग हैं, बहुत ताकतवर लोग हैं यहाँ पर। और मैं ये कहती हूँ कि जो Shaheen bagh के लोग हैं बहुत हिम्मत वाले लोग हैं कि जब जब Shaheen bagh पर किसी भी तरीके की मुश्किल आती है, कोई भी संकट आता है, Shaheen bagh के लोग लड़ते हैं उससे। जब 103 दिन तक बहनें बैठी थी सड़क पर, सर्दी गर्मी बरसात हर कुछ झेल कर, गालियाँ झेली उन बहनों ने, गालियाँ झेली, क्या नहीं कहा गया, अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया, ये कहा गया कि पाँच पाँच सौ रुपया लेकर के बैठी हैं, बिरयानी के लिए बैठी हैं, ऐसी भाषाओं का इस्तेमाल किया गया।
फिर से एक बार यही सवाल उठा है,
लेकिन लेकिन वो बहनें डरी नहीं, वो लड़ी, संविधान को बचाने की लड़ाई लड़ी उन्होंने सड़क पर। तो इसी लड़ाई को लेकर हम लोग आगे बढ़े हर जुल्म के खिलाफ। और Shaheen bagh क्यों, देश में कभी भी किसी भी तरीके का कोई संकट आएगा, ये बहनें हमेशा खड़ी होंगी।
इस बार भी यही सवाल उठा कि क्या Shaheen bagh इस देश से अलग है कि जब भी कोई कानूनी कार्रवाई होती है तो Shaheen bagh की महिलाएं सड़क पे उतर जाती हैं, देश विरोधी जो गतिविधियां हो रही है उसको बचाने के लिए, उसके आड़ में और भी तमाम जो अपनी कामों को छुपाने की कोशिश की जाती है महिलाओं की आड़ में।
देखिए, क्यों ना निकले हम, आप जुल्म करेंगे और हम घर से भी नहीं निकलेंगे। देखिए, जहाँ तक इस तरीके की सोच है, जो लोग ये कह रहे हैं कि देखिए महिलाओं की आड़ में ये बात छुपाने की कोशिश की जा रही है, ये उनकी बौखलाहट है। देखिए, जब Shaheen bagh में आए और Shaheen bagh बुलडोज़र, Shaheen bagh में बुलडोज़र आया, तो देखिए इससे पहले भी, ऐसा नहीं है कि कल ही आया, इससे पहले भी आपने ये कोशिश की कि यहाँ पर जो अतिक्रमण है इसको हटाया जाएगा। जहांगीरपुरी की हिंसा के बाद जिस तरीके से ये बोला गया कि जो भी Shaheen bagh के अंदर अतिक्रमण है, जहाँ जहाँ पर इंक्रोचमेंट है, वो वहाँ पे उस, वो ड्राइव चलेगी, तोड़ा जाएगा। तो मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि देखिए Shaheen bagh में किसी तरीके का कोई इंक्रोचमेंट है नहीं। जो इंक्रोचमेंट था वो जो कालिंदी कुंज रोड है वहाँ पर नाला है और नाले पर जो वहाँ पे फर्नीचर मार्केट है वहाँ पर उन्होंने अपना थोड़ा सा सामान बाहर रखा हुआ था, लेकिन वो भी एहतियातन उन्होंने वहाँ से हटा लिया। तो इंक्रोचमेंट क्या था? जब हम लोग वहाँ पर आए, वहाँ पर जब बुलडोज़र के सामने हमारा क्या विरोध था? हमारा यही विरोध था कि देखिए ये जो बुलडोज़र लाया गया है वो क्यों लाया गया है कि जबकि सारा नेशनल मीडिया सुबह से यही दिखा रहा है कि पी, कि एमसीडी को किसी भी तरीके का कोई फोर्स नहीं मिला तो कोई कार्यवाही Shaheen bagh के अंदर नहीं होगी। तो जब एमसीडी को ये कहा गया तो फिर ये बुलडोज़र लाया कौन?
सेवेंटी परसेंट इंक्रोचमेंट के बाद चले ना कि Shaheen bagh में सेवेंटी परसेंट इंक्रोचमेंट है।
कहाँ है, कहाँ है, कौन सा कौन सा इंक्रोचमेंट है? हम तो देखिए ये कह रहे थे कि जो इंक्रोचमेंट है, जो भी जिसने भी आम आदमी पार्टी का विधायक है, यहाँ से आम आदमी पार्टी का पार्षद है, इंक्रोचमेंट क्या हुआ है हटाएं। जिस जिसने भी जिस जिसने अपनी ठाट बाट के लिए लग्जरी जिसकी है उसको तोड़ा जाए, हम तो समर्थन कर रहे थे, हम कहाँ विरोध कर रहे थे इस बात?
किसका? बुलडोजर की कार्रवाई का या फिर बुलडोजर Shaheen bagh की घुसपैठिए को बचाने की?
कार्यवाही कार्यवाही किसकी कार्यवाही किसकी होगी, किस पर होगी? क्या आप उस गरीब के ऊपर कार्यवाही करेंगे जिसको पंद्रह सालों तक जिससे जिससे आप उगाही करते रहे, वो अधिकारी जो पंद्रह सालों तक उसे उगाही करके आलीशान बंगले बना लेता है, आलीशान गाड़ी में घूमता है, अपने बच्चों को विदेशों में पढ़ाता है, उस पर कार्यवाही नहीं करेंगे? कार्यवाही किस पे करेंगे? गरीब मजदूरों पर, अमीरों पर करिए ना, करके दिखाइए।
तो होते रहिए कार्रवाई, तो फिर Shaheen bagh के लोग बचा क्यों रहे हैं उनको?
कहाँ कर रहे हैं आप? आए आप आए वापस चले गए, आपका कोई रोड मैप नहीं था। आप, मैं आपसे पूछती हूँ, मैं तमाम लोगों से मैं पूछती हूँ, जो बुलडोजर आया, इस खबर के बाद जो सुबह से ये खबर चलाई जा रही थी कि Shaheen bagh में किसी तरीके की कोई कार्रवाई नहीं होगी, उसके बावजूद ये बुलडोजर लाया कौन? ये नफरती बुलडोजर आदेश गुप्ता के आदेश पर आया या मुकेश सूर्यान के आदेश पर आया था? आप मुझे बताइए कि ये बुलडोजर कौन लेकर आया? क्या ये बात आप कह सकते हैं जब वहां पे पीडब्ल्यूडी का कोई अधिकारी नहीं था, कोई एमसीडी का कोई अधिकारी नहीं था, तो ये बताइए वो बुलडोजर किस पर चलाने के लिए लेकर आए थे? सारा मीडिया वहां पर खड़े होकर के ये खबर चला रहा था कि Shaheen bagh को रौंदने जाए, जा, रौंदने जा रहा है ये बुलडोजर। तो ये मुझे बताइए कि क्या यही प्रक्रिया है? क्या देश के अंदर इसी तरीके से जो ये आप बुलडोजर गिर, गिरी की राजनीति कर रहे हैं कि किसी पर भी बुलडोजर चला देंगे, तो ये बताइए कि, कि देश के अंदर कानून है या नहीं है? देश संविधान से चलेगा या आदेश गुप्ता, आदेश गुप्ता किस कानून के तहत हो रहा है बताइए?
कानून के कानून कानून के तहत हो रहा है। एमसीडी एमसीडी का जो अपना एक्ट है उसके तहत हो रहा है, 320, 21, 22।
कहाँ हुआ? एमसीडी एक्ट, एमसीडी एक्ट क्या है बताइए? क्या, क्या, क्या प्रक्रिया क्या है? किसी प्रक्रिया में किसी कोई नोटिस देंगे या बताएंगे, या जो भी आप डिमोलिशन करने आए कोई रोड मैप बनाया, किसी को चिन्हित किया है कि मैं इस बिल्डिंग को गिराने जा रहा हूं, कोई इंसानियत दिखाएंगे या फिर किसी को भी रौंद देंगे, घर में कोई बैठा है उसको रौंद देंगे, या कोई, कोई ठेला वाला अपना ठेले पे जो सामान बेच रहा है उसको रौंद डालेंगे? ये, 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 ये है क्या?
ठेला वाला ठेला वाला सड़क पे सड़क पे थोड़ी ठेला सड़क पे थोड़ी ठेला लगाएगा।
ये, ये कार्रवाई करेंगे? देखिए सड़क पे कहाँ लगाता है ठेला, और क्या आप इंक्रोचमेंट और, और यहाँ पर था क्या बताइए ना कि आप ये आप किस चीज को तोड़ने आए थे? मैं तो पूछती हूँ क्या तोड़ने आए थे? जो ठेला वाला आप नहीं तोड़ने आए थे तो क्या किसी के घर को बुलडोज करने आए थे? बताइए क्या आप हटाने क्या आए थे? क्या आपकी सोच के आप तो खुद कंफ्यूज थे और तोड़ने आए तो तोड़ के गए क्यों नहीं? तोड़ते आप चला ना बुलडोजर, डिवाइडर पे चला ना बुलडोजर, वो जो चार बल्लियां आपने गिराई हैं उस पे चला ना बुलडोजर, यही तो आप लेकर आए थे इतना बड़ा बुलडोजर।
चला ना बुलडोजर। इतना इतना भारी विरोध प्रदर्शन हो जहाँ पे कानूनी कार्रवाई न करने दिया जाए तो फिर कैसे काम?
देखिए, देखिए कानूनी कार्यवाही ना करने दिया जाए, कौन कह रहा है कि कानूनी कार्यवाही? हम तो समर्थन कर रहे थे, लेकिन पता तो चलेगा। हम तो पूछ रहे थे, उस बुलडोजर वाले से पूछा कि बताइए ना कि आप जो आप बुलडोजर चलाने आए हैं वो क्या हटाने आए हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप हमसे पूछ कर बुलडोजर चलाइए, लेकिन ये बता के तो बुलडोजर चलाएंगे। वहां पे एमसीडी का अधिकारी मौजूद होना चाहिए था, था आप बताइए, बता दीजिए वहां पे एमसीडी का अधिकारी मौजूद था या पीडब्ल्यूडी का अधिकारी मौजूद था? वहां पे मौजूद कौन था बताइए?
बिना के, बि, बिना किसी के मौजूदगी में कोई कार्रवाई कैसे?
बिना किसी की मौजूदगी में कार्यवाही करने आए थे वो बुलडोजर। मैं ये कहती हूँ कि उस बुलडोजर जो लेकर आया था जांच होनी चाहिए। वो बुलडोजर लाया कौन? ये क्या आदेश गुप्ता के आदेश पर आया था या ये जो जिहादी, मैं नाम लूंगी, ये जो जिहादी एंकर बैठे थे वहां पर, जो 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 नफरत की राजनीति कर फैलाते हैं, जो जो मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर जो ये जिहादी एंकर बैठे हैं, जो सुबह शाम नफरत परोस रहे हैं, वो वहां पर भी मौजूद थे। क्या उनके इशारों पे आए, वो मसाला लेने आए थे?
तो अपना काम करना है ना, काम करना है।
अगर बताइए ना। देखिए जिस वक्त मैं आपको ये पूरी घटना जो हुई जिस तरीके से वहाँ पर हम लोग पहुँचे, सुबह तक यही खबर थी कि किसी भी तरीके का वहाँ पे कोई कार्यवाही नहीं होगी। तो मुझे बता दीजिए, क्या ये बात सच थी कि कार्रवाई नहीं होगी? तो उन सभी चैनलों के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए कि जो ये खबर सुबह से चला रहे थे, जो ये कह रहे थे कि एमसीडी को जो पर्याप्त मात्रा में फोर्स नहीं मिली, इस वजह से कार्यवाही को स्थगित कर दिया गया, तो उन सभी पर चलानी चला मुकदमा होना चाहिए।
कांग्रेस, आप कांग्रेस से, कांग्रेस ने चलने कहाँ दिया बुलडोजर? आप लोग तो पहुंच गए, पैर में फ्रैक्चर था, उसके बाद
हम लोगों ने हम लोग ये हम लोग हम लोग देखिए काम को रोकने नहीं गए थे। जो जो आप जो बुलडोजर आया, हम लोग सिर्फ ये, हमारा क्या विरोध था, हमारा ये विरोध हमारा ये विरोध नहीं था कि हम किसी भी प्रक्रिया में बाधा डालें। हम लोग हम लोगों का ये विरोध था कि देखिए, हम लोग यही चाहते हैं जिस तरीके से जहांगीरपुरी में गुप्ता जी और झा जी के घरों पर और रोजगारों पर आपने बुलडोजर चला दिया और फिर गुप्ता जी को सुप्रीम कोर्ट का रुख करना पड़ा कॉम्पनसेशन के लिए। हम लोग वहां पर ये कहने गए थे कि देखिए, किसी भी गरीब की ठेली, किसी गरीब का रोजगार छत तोड़ेंगे तो ये हमारा विरोध था, ये नहीं होने देंगे, अमीर की लग्जरी तोड़ी, हम लोग साथ खड़े रहेंगे। क्योंकि जब तोड़ देने के बाद वो गुप्ता जी कागज हाथ में लेकर के दिखाते रहे कि देखिए मेरे पास तो कागज है, लेकिन उसके बावजूद भी नहीं देखा गया। एमसी सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम किसके पास कागज नहीं है?
ShaheenBagh के पास तो शायद कागज भी नहीं है, ये कहा जाता है कि ShaheenBagh के पास कागज ही नहीं है।
क्या कागज नहीं है? सोलह सौ कॉलोनियां अवैध हैं, कि उनके पास कागज है क्या? सबको गिराएंगे? चलिए सैनिक फॉर्म गिराते हैं, गिराइएगा उसको, सबसे पहले वहां से शुरू करिए ना, जिसकी लग्जरी है, करेंगे बताइए। गरीब पर तो बहुत आसान है, ठेला ठेल ठेला ठेले को कुचल देना, उसके रोजगार को, उसकी छत को कुचल देना। भाई अगर आप, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि उसको आप मत हटाइए, मैं कहती हूँ उसको भी हटाना चाहते हो उसको भी हटा दीजिए, हम समर्थन करेंगे, लेकिन रिहेबिलेट तो करेंगे, उसका कुछ इंतजाम तो करेंगे।
अब सरकारी सरकारी जमीन में कोई अपना मकान बनाए तो फिर सरकार उसके लिए कहाँ दूसरी जगह दूसरे जगह उसके
रोजगार क्यों नहीं? क्या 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 सरकार की जिम्मेदारी नहीं है? किसने कहा था कि झुग्गी झोपड़ी के बदले मकान? किसने कहा था? दिल्ली के दिल्ली के मुख्यमंत्री ने नहीं कहा था? प्रधानमंत्री ने कहा था 2022 तक भारत के हर नागरिक के पास छत होगी। दी छत? बताइए।
कर तो रोजगार और ये तमाम तरह के काम तो कर रहे हैं ना, दिल्ली सरकार भी बेहतर कर रही है, बोलते रहे कि पुनर्वास की योजना चला रहे हैं।
रोजगार देना था, कहाँ दिया रोजगार? का कौन सा काम करें बताइए ना। तो फिर फिर आज भी आज भी वो गरीब सड़क पर, रिक्शे पर अपना पांव फैला करके रिक्शे पर कैसे सो रहा है? ये इंक्रोचमेंट है, हटाए इसको, लेकिन उसके लिए इंतजाम करिए ना, वो नहीं सोएगा गरीब। जो जो आज भी आप यहाँ से निकल जाइए और रात को आप अपने चैनल पे ये खबर चलाइएगा, रात को जिस तरीके से फुटपाथ पे लोग सोते हैं वो भी इंक्रोचमेंट है। मैं ये कहती हूँ वो भी हटना चाहिए, लेकिन हटने से पहले उसका इंतजाम होना चाहिए, सरकार की जिम्मेदारी है ये।
लेकिन ShaheenBagh में जो कार्रवाई होती है, मुकेश का कुमार सूर्यन का और बाकी कमिश्नर का कहना है कि हमने जो भी किया है एक्ट के तहत किया, 1957 वाला एक्ट जो है उसके तहत किया, एमसीडी एक्ट के तहत किया। फिर आप लोग गलत कहाँ?
क्या क्या एक्ट के तहत क्या बताएं ना, वो क्या एक्ट है?
जब ठेले लगाएंगे, ठेले से परेशानी होती है, रोड पे जाम लग जाते हैं।
नहीं नहीं, क्या उन्होंने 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 क्या वो, वो प्रक्रिया क्या फॉलो करी है, मैं ये जानना चाहती हूँ। क्या एक्ट क्या कहता है और उस एक्ट के तहत उन्होंने क्या किया है?
उनका तो पत्र आया, आदेश गुप्ता का पत्र आया है सामने कि जहांगीर हिंसा के बाद वहां पे बुलडोज किया जाएगा, यही कहा है ना, ये पत्र में यही तो है। तो ये बताइए ना कि कौन सी प्रक्रिया फॉलो की गई है, बताएं। तो किसी तरीके कोई नोटिस दिया है, कोई बताया गया है यहाँ पे? बल्कि ये करने के बजाय अगर आप इंक्रोचमेंट हटाते हैं, कोई इलाके के लोग चाहते हैं कि इंक्रोचमेंट हटना चाहिए, लेकिन इंक्रोचमेंट जो इलाके का इशू है, जो इंक्रोचमेंट का इशू है वो हटना चाहिए। आप क्या हटाने आए, किसी के घर को बुलडोज कर देंगे और आप कहते हैं Shaheen bagh, Shaheen bagh के पास पेपर नहीं है। अगर कॉलोनियां अवैध हैं तो वैध करना भी आपकी जिम्मेदारी है। और टेबल पे आपके फाइलें पड़ी हैं सिर्फ इसलिए कि आपके सिग्नेचर के लिए। तो ये आपका कहना है कि Shaheen bagh के, Shaheen bagh के पास पेपर है और Shaheen bagh, अ, बेदार है, अवेयर है हर चीज से। लेकिन इस बात को आपको समझना जरूरी है और इस बात को ये जिस तरीके से आप ये पूरी दिल्ली के अंदर एक डर खौफ का माहौल बनाने की कोशिश करें, एक समुदाय को परेशान करने की कोशिश करें, गरीब इसके अंदर सिर्फ एक समुदाय परेशान नहीं हो रहा है, आप गरीबों के ऊपर अत्याचार करें, गरीबों के साथ अन्याय कर रहे हैं, गरीबों के ठेले को कुचल रहे हैं।
एक समुदाय पे कहाँ कार्रवाई है? बीजेपी बार बार तो यही बोल रही है कि हम तो निष्पक्ष काम कर रहे हैं और लीगल काम कर रहे हैं, इसको रंग दिया जा रहा है धर्म में।
देखिए, देखिए उनकी नज़र में कुछ भी लीगल हो सकता है, जो वो कर रहे हैं वो लीगल है, लेकिन आवाम की नज़र से, जनता की नज़र से क्या ये लीगल है? लीगल अगर आप, अ, तब होता जब आप मान लीजिए कि अगर कोई घर अगर आप तोड़ना चाहते हैं, कोई इंक्रोचमेंट हटाना चाहते हैं, पंद्रह सालों से आप सो रहे थे, कोई बात नहीं, आप, अभी आपको याद आया है कि इंक्रोचमेंट है, इंक्रोचमेंट हटाना है, ठीक है, इंक्रोचमेंट हटाइए, क्यों ना हटे, हटना चाहिए। पब्लिक जो भी जहां जहां पर इंक्रोचमेंट है वो हटे, लेकिन सिलेक्टिव होकर के अगर आप इंक्रोचमेंट हटाएंगे तो परेशानी है। अमीर और गरीब के अंदर अगर फ़र्क करेंगे और यहाँ हिंदू मुसलमान में फ़र्क करेंगे, जिस तरीके से जहांगीरपुरी में आपने कोर्ट के आदेश के बाद भी मस्जिद का जो बाहर का जो दीवारें थी आपने तोड़ी, मंदिर का आपने छोड़ दिया ताकि नफरत बीच में रहे, नफरत की दीवार को आपने छोड़ना चाहा, लेकिन, लेकिन गलत है, ये गलत है।
पत्थर पत्थर जहां से चलेंगे वहीं से।
लेकिन वहां पर हिंदू मुसलमानों को ये तिरंगा निकाल, तिरंगा यात्रा निकाल करके संदेश देना पड़ा। यहाँ तक कि वहां पे लोग इकट्ठा हुए, उन्होंने कहा कि अगर मन-, मस्जिद के बाहर का जो पोर्शन था अगर वो अवैध है तो मंदिर के बाहर का भी इंक्रोचमेंट अवैध है। और उसके बाद उन्होंने तिंग-, तिरंगा यात्रा निकाली, तिरंगा यात्रा निकाल कर संदेश दिया कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध सब लोग यहाँ पर मिलजुल कर रहते हैं, किसी नफरत की जरूरत नहीं है, यहाँ पे नफरत परोसने का काम मत करिए। तो देखिए ये देश सबका है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध सबका देश है। अगर कोई ये सोचता है कि हमारे किसी भी आदेश से ये हम कहीं पर भी किसी चीज़ को भी बुलडोज कर देंगे, तो आप ये कहते हैं कि हमने संगम विहार में कार्यवाही कर दी, हमने जहांगीरपुरी में कार्यवाही कर दी और वहां पर तोड़ दिया, तो Shaheen bagh में क्या परेशानी है? अगर वहां पर अगर आपने अवैध किया है, इसका मतलब ये नहीं है वहां का आप रेफरेंस देकर के Shaheen bagh को तोड़ देंगे कि वहां पर अवैध कर दिया तो यहाँ पर भी अवैध कर देंगे, लीगल कर देंगे। यहाँ पर देखिए Shaheen bagh की आवाम यही परेशानी है, पढ़ी लिखी आवाम है, बेदार है, अवेयर है, जानती है अपने हक अधिकारों को, इसीलिए, इसीलिए आपको रोका, नाकामा, नाकामयाब हुए, बौखला गए, बौखला गए तो मिनी पाकिस्तान कहने लगे और ये कहने लगे कि देखिए वहां पर कार्यवाही, कार्यवाही नहीं होने दिया जा रहा है, वहां पर देखिए वो वहां पर क्या हम लोग घुस नहीं सकते हैं, वहां जा नहीं सकते हैं, वहां बांग्लादेशी रहते हैं, प्रोपेगेंडा चलाया गया।
तो Shaheen bagh को आप आप आपके हिसाब से Shaheen bagh को टारगेट किया जा रहा है, तो आखिर टारगेट क्यों किया जाए?
टारगेट नहीं, प्रोपेगेंडा कहिए, प्रोपेगेंडा, क्योंकि आप वो इसलिए कह रही हूँ प्रोपेगेंडा क्योंकि इससे दो हफ्ते पहले से, Shaheen bagh आने से दो हफ्ते पहले से इनके दस बीस गुंडे Shaheen bagh आते हैं, जहां भी आप बैठे हैं, इसी गली के अंदर एक वर्तमान भारत, नाम ले रही हूं, वर्तमान भारत का एक पत्रकार बनकर के यहां पर आता है और दस पंद्रह गुंडे अपने साथ लेकर आता है। जिस तरीके से जहांगीरपुरी में आपने ये दिखाने की कोशिश की कि वहां पे बांग्लादेशी रहता है, उसी तरीके से आपने Shaheen bagh को भी बदनाम करने की कोशिश की। अगर अबुल फजल है, अगर अबुल फजल में कुछ हुआ है तो आप ये कह रहे हैं देखिए Shaheen bagh में ये हुआ है, अगर श्रम विहार में अगर कुछ हुआ है तो आप कह रहे हैं देखिए Shaheen bagh में ऐसा हुआ है। तो देखिए ये घूम फिर करके आप Shaheen bagh को जिस तरीके से बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, और वो वर्तमान भारत जो, जो इस गली में से ये कहकर चला गया कि यहाँ पे बांग्लादेशी रहते हैं, दोबारा आया तो अच्छा नहीं होगा। मैं कह रही हूँ साफ कि अच्छा नहीं होगा, मुकदमा होगा। जो जिस तरीके से उसने ये Shaheen bagh को बदनाम करने की, यहाँ से दस पंद्रह लोग टोपी लगाकर चश्मा लगाकर निकल रहे हैं और कह रहे हैं कि हम लोग यहाँ, हम लोग कहाँ से हैं, हम लोग बांग्लादेशी हैं। और फिर वो पत्रकार पूछता है कि बताइए तारे तारों के नीचे से आए हैं, पानी के जहाज से आए हैं या वीजा लेकर आए हैं। बड़ी अच्छी एक्टिंग करी, लेकिन एक बात बताना चाहती हूँ कि अगर तारों के नीचे से वो घुसपैठी आए हैं तो सुरक्षा एजेंसियां क्या कर रही हैं? केंद्र सरकार के ऊपर सवाल बनता है, सुरक्षा एजेंसियों के ऊपर सवाल बनता है कि अगर तारों के नीचे से घुसपैठी बैठे हैं, बांग्लादेशी और रोहिंग्या के नाम पर जिस तरीके से आप नफरत परोसने का काम कर रहे हैं Shaheen bagh में, बताइए ना, मैंने तो खुला चैलेंज दिया था, चुनौती दी थी, बताइए, मिलिए मुझसे आकर, जी ब्लॉक रहती हूँ, मिले मुझसे आकर के बताएं कहाँ वो है वो बांग्लादेशी जो आपको इतनी भारी तादाद में Shaheen bagh के अंदर मिल रहे थे। तो देखिए नफरत की राजनीति देश के अंदर हो रही है। इस, इस, इस सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ हम लोगों को खड़ा होना पड़ेगा, लड़ना होगा।
पूरी पार्टी खड़ी है,
बिल्कुल खड़ी है, मैं आरफा खानम खड़ी है, आरफा खानम खड़ी है, मैं समझती हूँ पार्टी खड़ी है।
पार्टी खड़ी है, पार्टी पे भी इल्जाम लगते हैं।
देखिए मैं अपने तौर पर, मैं अपने तौर पर मैं Shaheen bagh में रहती हूँ, अपने तौर पर जो मैं कर सकती थी मैं, मैंने वो करने की कोशिश की है। देखिए और दूसरी बात यह है कि जहां पर भी, ये सिर्फ मैं ही नहीं, ये पार्टी की बात नहीं है, पार्टी की बात नहीं है, नहीं देखिए जहां जहां पे, अ, कार्यवाही हुई है, जहां जहां पे अवैध हुई है, हमने विरोध किया।
Shaheen bagh के लिए ये कार्रवाई होगी कि अदर जगह पे भी?
जहांगीरपुरी में हुआ, विरोध किया, ये कहा वहां पे जिस तरीके से वहां पे अरेस्टिंग हुई, वहां पर हम देखने को मिला, आपने भी देखा होगा कि वहां पर जिस तरीके से दिल्ली पुलिस ने अपना पल्ला झाड़ा है वो बा-, ब-, बेहद शर्मनाक है। दिल्ली पुलिस ने जिस तरीके से, हम सबके पास वो वीडियो मौजूद है कि जिस तरीके से सुबह से लेकर के शाम तक हनुमान जयंती और रामनवमी के नाम पर वहां से जुलूस निकाला गया और ये कहा गया कि वहां पर लगातार अभद्र भाषा का प्रयोग, डीजे पे गाने, माँ बहनों को गालियाँ वहाँ पर दी जा रही थी और उसके बाद जबरन इससे भी मुसलमान, मुसलमानों की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आया। तो शाम के टाइम पाँच साढ़े पाँच बजे के आसपास जबरन मस्जिद में घुसने की कोशिश किया थी। मेरे पास वीडियो है, दिल्ली पुलिस के पास नहीं है।
अंतिम सवाल ये रहेगा कि Shaheen bagh की जो सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल डाली गई थी बुलडोजर के खिलाफ, तो उस पर डिनाई कर दिया कि इस पर कोई हेयरिंग नहीं है, आप हाई कोर्ट चले जाइए। तो सुप्रीम कोर्ट किसी दबाव में आके किया या निष्पक्ष कार्रवाई है, क्योंकि आप सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं?
देखिए, मैं ये समझती हूँ कि जो जहांगीरपुरी में जिस तरीके से सुबह सुबह ये जब वहाँ पे बुलडोज़र चलने लगा तो फिर वहाँ पर ये मेंशनिंग की गई और वहाँ पर स्टेटस को सुप्रीम कोर्ट को लेना पड़ा और उसके बाद देखिए उसको रोका गया। लेकिन एक प्रक्रिया है कि जिस तरीके से उन्होंने ये नहीं कहा कि हम सुनेंगे ही नहीं, उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट पहले जाइए, उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाइएगा। तो देखिए ऐसा नहीं है कि निष्पक्ष, बिल्कुल हम लोगों को कानून संविधान पर भरोसा है और अगर जहां पर भी असंवैधानिक होगा उसको हम संविधान के दायरे में रह करके उसका विरोध करेंगे और विरोध हम लोग अभी भी करते आए हैं। संविधान को, आप आईन को बचाने की लड़ाई Shaheen bagh लड़ता रहा है और आगे भी इसी तरीके से संविधान को बचाने की लड़ाई को लड़ता रहेगा Shaheen bagh.
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। ये है अरफा खानम, एडवोकेट अरफा खानम, जो सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हैं। इनका कहना है कि जब भी कहीं जुल्म होगा, जब भी कहीं संविधान के दिए अधिकारों का हनन होगा, तब तब हम लोग बाहर सड़कों पे बैठेंगे, विरोध प्रदर्शन करेंगे, अपनी अधिकारों की रक्षा के लिए सरकार से लड़ेंगे, उस तंत्र से लड़ेंगे जो जनता के खिलाफ है। खैर, Shaheen bagh में बुलडोजर की कहानी आपने देखा होगा, बड़ी दिलचस्प थी। सुबह से एकदम पूरा माहौल गर्म किया गया था और उसी दिन एक और भी बड़ी खबर थी कि डॉलर के मुकाबले रुपये की में गिरावट आई थी। वो खबरें आपको कहीं नहीं देखने को मिली होगी। लेकिन Shaheen bagh में बुलडोजर कैसे चलाए जाएंगे, Shaheen bagh में बुलडोजर चलने के खिलाफ कौन लोग हैं, ये सब आपने देखा होगा। इसी बीच ये आरफा खानम का एक फोटो भी SOCIAL MEDIA पे शेयर किया गया, जिसमें लिखा गया कि Shaheen bagh की शेरनी। और Shaheen bagh की वाकई महिलाओं की अगर जज्बे की बात करें तो काबिले तारीफ है। वो सीएनआरसी का आंदोलन है या फिर बुलडोजर हो, उन्होंने प्रूव किया कि जुल्म के खिलाफ Shaheen bagh की महिलाएं बैठने वाली नहीं है और खामोश भी नहीं रहने वाली है। तो खैर, Shaheen bagh में अब तो अभी ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर देखते हैं कि क्या होता है, क्योंकि एमसीडी का चुनाव है और चुनावी प्रकरण चालू है और चुनावी राजनीति और अपने वोट बैंक की पॉलिसी को साधने की तमाम राजनीतिक पार्टियां कोशिश कर रही है। तो जो भी अपडेट होगा हम आपके साथ शेयर करेंगे, बने रहिए हमारे साथ।